गुलबदन बेगम मुगल साम्राज्य की एक प्रमुख महिला, एक जानी मानी शख्सियत हैं, जिनका जीवन मुगल वंश के तीन पीढ़ियों के साथ जुड़ा हुआ था। गुलबदन बेगम के बारे में जो जानकारी उपलब्ध है, उसके अनुसार उनकी जिंदगी और उनके योगदान को समझना मुगल इतिहास के विभिन्न पहलुओं को जानने के लिए महत्वपूर्ण है। यहाँ गुलबदन बेगम की कहानी का विश्लेषण प्रस्तुत है। प्रारंभिक जीवन और परिवार। गुलबदन बेगम का जन्म 1527 के आसपास हुआ था। वह बाबर की पुत्री, हुमायूं की बहन और अकबर की चाची थीं। उनके परिवार की महत्वता मुगल साम्राज्य के इतिहास में अहम थी। उनके परिवार के सदस्य मुगल साम्राज्य की शक्ति और प्रभाव को बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते थे। मुगल दरबार में जीवन। गुलबदन बेगम ने अपने जीवन के महत्वपूर्ण वर्ष मुगल दरबार में बिताए। उनकी उपस्थिति और उनकी गतिविधियां उस समय की राजनीतिक और सामाजिक स्थिति को समझने में मदद करती हैं। उनके बारे में लिखा गया वृत्तांत और ऐतिहासिक लेख इस बात की गवाही देते हैं कि उन्होंने मुगल दरबार की गतिविधियों और घटनाओं को गहराई से समझा और उनमें सक्रिय भूमिका निभाई। अकबर के दरबार में भूमिका। अकबर, जो कि गुलबदन के भतीजे थे, के दरबार में उनकी स्थिति महत्वपूर्ण थी। अकबर के साथ उनके रिश्ते भी बहुत करीबी थे और उन्होंने अकबर की कई योजनाओं और नीतियों पर प्रभाव डाला। उनकी उपस्थिति से दरबार की सामाजिक और राजनीतिक जटिलताओं को समझने में आसानी होती है। पुस्तक और लेखन। गुलबदन बेगम का सबसे महत्वपूर्ण योगदान उनकी किताब हुमायूंनामा है, जो उनके भाई हुमायूं के जीवन पर आधारित है। इसमें उस समय की घटनाओं, युद्धों और दरबार के जीवन की विस्तृत जानकारी है। यह पुस्तक न केवल मुगल इतिहास का एक महत्वपूर्ण स्रोत है, बल्कि उस समय की संस्कृति और समाज को भी उजागर करती है। तीन पीढ़ियों का प्रभाव। गुलबदन बेगम ने मुगल वंश की तीन पीढ़ियों, बाबर, हुमायूं और अकबर के साथ समय बिताया। उन्होंने इन पीढ़ियों के पारिवारिक और राजनीतिक दृष्टिकोणों को करीब से देखा। उनके अनुभव और दृष्टिकोण ने मुगल साम्राज्य की पारिवारिक और राजनीतिक संरचना को समझने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
गाइस वीडियो कैसी लगी आपको? लाइक करिए सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मैं Yadav ji knowledge trick पर हमेशा इसी तरह की वीडियोस लाता रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।